अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाएंगे Crispy Chicken Drumsticks जो कि बाहर से एकदम क्रिस्पी और करारी होंगी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी होंगी। बहुत ही टेस्टी ये बनकर तैयार होती हैं और बनाना आसान भी बहुत होता है।
वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी निकाह फॉरएवर डॉट कॉम के बारे में, जो कि इंडिया की number one Muslim matrimonial website है। यहाँ आप बहुत आसानी से रिश्ते ढूंढ सकते हैं इजी सर्च फिल्टर्स पर 100% वेरीफाइड प्रोफाइल के साथ। तो अगर आप अपने लिए या अपने जानने वालों के लिए एक अच्छा रिश्ता ढूंढ रहे हैं तो आज ही रजिस्टर करें निकाह फॉरएवर डॉट कॉम पे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
Chicken Drumsticks बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी Drumsticks ली हुई हैं, छः से सात Drumsticks हैं ये। अब हम इन Drumsticks में गहरे गहरे से गैशेस लगा देंगे, जिससे कि जब हम इसको मैरिनेट करेंगे तो मसाला अंदर तक चला जाएगा और ये अंदर से फीके नहीं लगेंगी। अब हम chicken की ब्राइलिंग कर लेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो chicken ब्राइन ज़रूर कर लीजिएगा, अंदर तक टेस्ट आता है। Chicken को अच्छे खासे पानी में डुबो लीजिएगा। एक टेबल स्पून नमक और एक टेबल स्पून सिरका डालकर अच्छी तरह से मिलाकर एक डेढ़ घंटे के लिए इसको छोड़ दीजिएगा। अगर आपके पास टाइम हुआ करे तो chicken की ब्राइनिंग ज़रूर कर लिया करें, इससे chicken अंदर से फीका बिल्कुल नहीं लगता है। इसके बाद हम इसको तीन चार पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे। Chicken को एक डेढ़ घंटे ब्राइन करने के बाद मैंने इसको अच्छी तरह से धो लिया है और अब chicken रेडी है पकने के लिए। तो रख देते हैं इसको एक साइड में और बना लेते हैं इसका एक मैरिनेशन। एक बोल लेंगे और इसमें एक टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। साथ में एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून डालेंगे धनिया का पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून डालेंगे kasuri methi और एक टीस्पून भर के लहसुन का पेस्ट डालेंगे और एक टीस्पून भर के अदरक का पेस्ट डालेंगे और दो टेबल स्पून के करीब नींबू का रस डालेंगे। तो एक बड़ा नींबू का रस है ये, तकरीबन डेढ़ से दो टेबल स्पून। दो टेबल स्पून चावल का आटा और दो टेबल स्पून corn flour डालेंगे। अगर चावल का आटा नहीं है तो चार टेबल स्पून corn flour डाल लीजिएगा और तीन से चार टेबल स्पून डालेंगे इसमें मैदा और इसी के साथ थोड़ा सा रेड ऑरेंज फूड कलर डालेंगे, दो से तीन चुटकी, और आधा टीस्पून डाल देंगे गरम मसाले का पाउडर। मिला देंगे इन सभी ड्राई Ingredients को। और अब इसमें डालेंगे एक अंडा। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, इसके बगैर भी ये बहुत अच्छा बनता है। तो अंडे को थोड़ा सा फेंट कर इसमें डाल देंगे और इसके साथ साथ इसमें डालेंगे हम पानी। हमें इसका एक गाढ़ी कंसिस्टेंसी का बैटर बना लेना है, तो तीन टेबल स्पून के करीब मैं इसमें पानी डालूंगी।
इसको मैं हाथों से मिला रही हूँ ताकि सारे Ingredients इवनली इसमें मिक्स हो जाएं। तो ये देखिए, इस तरह से एक गाढ़ी सी कंसिस्टेंसी का हमारा बैटर बन गया है। ये देखिए, इस तरह की गाढ़ी सी कंसिस्टेंसी है, बिल्कुल भी ये पतला नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब हम डाल देंगे इसमें chicken के पीसेस। सारे पीसेस डाल लेने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। इस तरह से मिलाएंगे कि ये जो हमने मसाला तैयार किया है ये chicken पर बिल्कुल अच्छी तरह से लिपट जाए। अच्छी तरह से मिला लेने के बाद अब हमें इसको मैरिनेशन के लिए रख देना है। कम से कम एक घंटे के लिए इसको मैरिनेट ज़रूर कर लीजिएगा और अगर टाइम ज़्यादा है तो चार पाँच घंटे भी आप इसको मैरिनेट कर सकते हैं। ये जितना अच्छा मैरिनेट होगा उतना ही अच्छे से मसाले इसमें अंदर पेनिट्रेट होंगे और उतना ही अच्छा chicken के अंदर टेस्ट आएगा। तो chicken जब मैरिनेट हो जाए तब हम इसको कर लेंगे fry. तो fry करने के लिए हम तेल को प्रॉपर मीडियम हॉट कर लेंगे। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा हम इसमें chicken के पीसेस ड्रॉप कर देंगे। अब हमें इसको एक से डेढ़ मिनट बिल्कुल भी टच नहीं करना है। जब इसकी आउटर कोटिंग फर्म हो जाएगी उसके बाद इसकी साइड को टर्न करेंगे। अगर आप इसको पहले टच कर लेंगे तो सारी कोटिंग तेल में उतर जाएगी। एक से डेढ़ मिनट के बाद हमें गैस की फ्लेम को लो भी कर देना है और इसको धीमी आंच पर पकाना है। वो इसलिए क्योंकि हमें chicken को गलाना भी है। अगर आप इसको तेज़ आंच पर पकाएंगे तो फिर chicken बाहर से तो पक जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो लो फ्लेम पर हम इसको छः से सात मिनट पकाएंगे, उसके बाद साइड टर्न करेंगे और दूसरी साइड से भी दो से तीन मिनट पकाएंगे। और हमें इसको जब तक पका लेना है जब तक बाहर से एक अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है और अंदर से हमारा chicken अच्छी तरह से गल नहीं जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं chicken में एक अच्छा सा कलर आ गया है, आउटर कोटिंग बिल्कुल क्रिस्पी हो चुकी है और अंदर से भी हमारा chicken अच्छी तरह से गल चुका है। तो बस अब हमें इसको निकाल लेना है और इस तरह से हमारी super delicious crispy chicken drumsticks बनकर तैयार है। बाकी के Drumsticks भी हमें इसी तरह से fry कर लेनी है। और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे जिससे कि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। इन Drumsticks को बिल्कुल गर्मा गर्म आप सर्व कीजिए, मज़ा आ जाने वाला है आपको। और मैं आपको दिखाना चाहूँगी अंदर से भी ये एकदम परफेक्टली डन है। ये देखिए chicken एकदम अच्छे से पका है। उम्मीद करती हूँ recipe आपको पसंद आई होगी। ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक्स मुझको ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको recipe पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।